हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल्ट पर दोस्त आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी लड़कियां या फिर लड़के भी अपने शरीर के अंचाहे बालों को हटाने के लिए वैक्सिन करवाते हैं तो वैक्सिन करवाने के बाद अपसर हमारी बॉड़ी पर पिंपल्स निकलाते हैं जिसकी वज़े से हमें काफी ज्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है अगर आपकी बौडी पर भी वैक्सिंग करवानेmost के बार पिम्पल्स की समस्या हो जाती है तो आपको मेरी आज की विडियो देखने की ज़रुरत है दोस्त包括 अपनी बौडी से पिम्पल्स को दूर करने के लिए सबसे पहले आपको ये जानने की ज़रुरत है कि आपकी body पर pimples होते क्यों है जब ही हम waxing कराते हैं तो आपने अपसर देखा होगा कि जिस भी पालर में या पिर जिस भी specialist के पास समझाते हैं waxing कराने के लिए वो हमारी body पर सबसे पहले powder लगाती है और अपने पालर का इसी चालू करती है ताकि हमारी body पर बिल्कुल भी moisture ना रहे क्योंकि जितना moisture हमारी body पर रहेगा bacteria का संक्रमन उतना ज्यादा फैलेगा इसी लिए इस संक्रमन से बचने के लिए जब भी आप waxing कराने जाए तो कोशिश करें कि आपके हाथ, पैर या फिर वो area जहां पर आप waxing करा रही है वो बिल्कुल साफ हो बिल्कुल भी वहाँ पर पसीना या फिर धूर मिट्टी ना हो इसी के साथ साथ जब आप waxing कराएं तो सही तरीके से अपनी skin को hold करें waxing कराने के बाद गंदे हातों से अपनी wax की हुई तवचा को नाच हुएं ऐसा करने से संक्रमन बढ़ता है और जब आपकी wax पूरी हो जाए तो अपनी बाड़ी पर अच्छे तरीके से कोई moisturizer ज़रूर लगाईए ताकि आपकी जितने भी खुले हुए pores हैं वो अच्छे तरीके से बंद हो सकें और कुछ देर के लिए उसी स्थीती में relaxation ज़रूर करिए ऐसा करने से आपकी बाड़ी पर pimples नहीं पढ़ेंगी और अगर आपकी बाड़ी पर pimples पढ़ जाते हैं तो आप ice pack यानि की बर्फ के टुकडों से मसाज कर सकते हैं ये pimples को ठीक करने के लिए सबसे आसान तरीका है तो दोस्तों अगर आप वैक्सिन कराना चाहते हैं तो सारी precautions को याद रखिए और अगर आपके pimples हो जाता है तो बर्फ को इस्तेमाल करिए मेरी beauty और healthy related वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजास्त लेती हूँ